शासन द्वारा 15 जुलाई से पॉलिथीन मुक्त प्रदेश किये जाने की घोशना के सही सिक्रियानवन के लिए आज गोरगपुर में व्यापारियों ने गोरगपुर के महापौर के साथ बैठक कर विचार विमर्ष किया और रन्नीतियां बनाई आपको बता दें कि पॉलिथीन से परियावरन प्रदूशित होता ही है साथ ही नाली और नाले भी चोक हो जाते हैं जिससे जल जमाव की स्थिती उत्पन हो जाती है इन सभी को देखते हुए एक बार फिर से उत्तर प्रदेश सरकार में प्रदेश को पॉलिथीन मुक्त करने का अध्यादेश जारी करने की तैयारी की है और 15 जुलाई से प्रदेश में पॉलिथीन पर पूर्णत प्रतिबंद लगाया जाएगा इसको लेकर आज गुरकपूर के व्यापारियों ने महापूर कारयालय में महापूर सीता राम जैसवाल के साथ विचार विमर्श किया महापूर सीता राम जैसवाल ने बताया कि गुरकपूर शहर को पूर्णत पॉलिथीन मुक्त बनाया जाएगा इसके लिए सभी व्यापारी और निगम प्रशासन काम करेंगे प्रावरण को नियंतित करने के लिए उत्तर प्रदेश ने एक जोजना बनाई है पूरे उत्तर प्रदेश को प्रावरण के दुस्मन प्लास्टिक को बंद करने की उस सम्बंद में हम लोग वेपारी हमारे सभी सम्मानित वेपारी में हमारे उपकती हमारे पार्षात सबर वैठे हुए हैं कि हम लोग किस तरह से सहर को साफ और सुत्रा रख सकते हैं और प्लास्टिक पर नियंतिन पा सकते हुए प्लास्टिक से हमारे नाली चोख हो जा रही है चाह कर भी हम सहर को गंदगी से मुक्त नहीं कर रहा हैं। इसी सम्मंध में हमारे बेपारी लोग आपस में विचार भी मर्स करने आये हैं कि किसी को कोई परसानी नहुत और सरकार ने जो गाइड लाइन जारी किया है उसके उनसार हम लोग काम करें और सहर को प्लास्टिक से मुक्त करें अभी हमनारे अधिकारियों के साथ और बैपारियों के साथ बात हुई है कि दस तारीक तक पूरी गाइड लाइन आ जाएगी सरकार के उस दिशा में हम लोग काम करेंगे तब तक नगर निगम जागरुकता के लिए काम करेंगा चार पांच दिन म वेर करेंगे और उनको प्लास्टिक भी हम सीज करेंगे और जब सरकार की पूरी गाइड लाइन आ जाती है तो हम उसके उनसार काम करेंगे और साहर को प्लास्टिक बुक्त करके रहेंगे आप देख रहे हैं सी एन ट्वेनिफोर